नमस्कार दोस्तों, आप कैसे हैं और आपके अपने चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, एक नई वैकेंसी की ऑनलाइन फार्म भरने स्टार्ट हो चुकी है। ये वैकेंसी है दोस्तों स्टाफ सिलेक्शन कमीशन यानी SSC की तरफ से वैकेंसी है। काफ़ी अच्छी वैकेंसी है दोस्तों, काफ़ी अच्छी पोस्ट है। आप इस फार्म को अप्लाई करना न भूलें। इस वीडियो में दोस्तों ये फार्म मैं ऑनलाइन अप्लाई करके दिखाऊंगा, वो भी अपने फ़ोन के द्वारा। आप वीडियो को लास्ट तक देखते रहना। और ये फार्म आपको स्वयं अप्लाई करना है। यदि ये फार्म दुकान से भरवाते हैं तो आपसे पचास या सौ रुपये एक्स्ट्रा लेता है, उसका कोई भी बेनिफिट आपको नहीं मिलेगा। आपको अपने फ़ोन व कंप्यूटर का सदुपयोग करना है। और दोस्तों इस वीडियो में आपको मैं फ़ोटो को भी के में बताऊँगा किस तरीके से आपको अपलोड करने हैं। वैकेंसी के बारे में बात करते हैं। इसकी लास्ट डेट होने वाली है दोस्तों बीस तीन दो हज़ार बीस। आपका एग्जाम होगा दस व बारह जून दो हज़ार बीस को आपका एग्जाम होगा। फीस आप यहाँ पर देख सकते हैं, जनरल ओबीसी के सौ रुपये, S C S T P W D की कोई फीस नहीं लगेगी, ऑल फीमेल की यहाँ पर कोई भी फीस नहीं लगेगी। आप एलिजिबिलिटी यानी क्वालिफिकेशन आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसमें केवल आपकी टेंथ पास, ट्वेल्थ पास व ग्रेजुएशन तीनों में से आपने एक ही हुई है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। एज आप यहाँ पर देख सकते हैं। और दोस्तों टोटल वैकेंसी तेरह सौ छप्पन है। यहाँ पर आप डिटेल भी देख सकते हैं कहाँ की वैकेंसी है, टोटल पोस्ट देख सकते हैं। और दोस्तों वैकेंसी के बारे में डिटेल लेना चाहो तो यहाँ से आप ले सकते हैं। यहाँ पर आपको नीचे आना है दोस्तों, ऑफिशियल पीडीएफ का लिंक आपको वीडियो के नीचे मिल जाएगा और अप्लाई ऑनलाइन का लिंक आपको वीडियो के नीचे मिल जाएगा, वहाँ से आप कंप्लीट जानकारी ले सकते हैं। यहाँ पर हम रजिस्टर पर टिक करेंगे। टिक करने के बाद दोस्तों आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाओगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं SSC स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, यहाँ से हम इस फॉर्म को अप्लाई करेंगे। और दोस्तों आप लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब के बारे में जानकारी लेना चाहते हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर टिक करना ना भूलें। और दोस्तों आप किसी भी जॉब की तैयारी कर रहे हो, जैसे कि SSC, रेलवे, एयरफोर्स व नेवी, किसी भी जॉब की आप तैयारी कर रहे हैं तो आपको एक बेस्ट ऐप के बारे में बताऊंगा। ऐप आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, परीक्षा नाम है इस ऐप का। और इसमें आप एयरफोर्स एक्स और वाई, नेवी, SSC, रेलवे किसी भी जॉब की यहाँ से आसानी से तैयारी कर पाओगे। इसमें हर रोज़ दोस्तों टेस्ट चलते रहते हैं, करंट अफेयर चलती रहती है। और दोस्तों इसमें आप फ्री में भी यूज कर सकते हैं और पेड लेना चाहो तो पेड भी ले सकते हैं। पेड लोगे तो दोस्तों आपको ये कैप्चर कोड यूज करना है, ये यूज करोगे तो दोस्तों कूपन कोड तो आपको चालीस परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। मुझे ये बेस्ट ऐप लगी दोस्तों, इसलिए आपको मैंने बता दिया। आप किसी भी कोचिंग सेंटर से कोचिंग नहीं ले रहे तो दोस्तों इस ऐप से पढ़ना ना भूलें, काफ़ी अच्छी ऐप है। इस ऐप का लिंक आपको वीडियो के नीचे मिल जाएगा और ये कूपन का लिंक भी आपको वीडियो के नीचे मिल जाएगा। इस ऐप को डाउनलोड करना न भूलें। वैकेंसी के बारे में बात करते हैं। और दोस्तों आप पहले से लॉगिन है तो आपको अपना यूज़र नेम और पासवर्ड डालना है, फिर आपको ये कैप्चर कोड यहाँ पर डालना है, लॉगिन हो जाओगे। तो आप पहले कैंडिडेट हैं, आपने कभी भी अप्लाई नहीं किया SSC के लिए, तो आपको यहाँ पर न्यू रजिस्टर पर टिक करना है। यहाँ पर हम टिक कर देते हैं। और दोस्तों आप पुराने हैं तो अपना पासवर्ड भूल गए हैं तो यहाँ से आप फॉरगेट पासवर्ड भी कर सकते हैं।
न्यू रजिस्टर पर टिक करने के बाद दोस्तों आपको अपनी कंप्लीट जानकारी फिलअप करनी पड़ेगी। यहाँ पर ऑप्शन आ गया दोस्तों, आपके पास आधार कार्ड है या नहीं। येस करोगे तो आपको आधार कार्ड डालना पड़ेगा, नहीं है तो नो कर सकते हैं। यहाँ पर मैं येस कर देता हूँ। सबसे पहले आपको आधार कार्ड नंबर, दोबारा से आधार कार्ड नंबर, यहाँ पर मैं अपनी कंप्लीट जानकारी फिलअप कर लेते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने अपनी कंप्लीट जानकारी डाल दी। सबसे पहले आधार कार्ड, दोबारा से आधार कार्ड नंबर। अगले ऑप्शन में आपको अपना नाम डालना है, जो भी आपकी टेंथ मार्कशीट में है वही नेम आपको डालना है। अगले ऑप्शन की बात करते हैं दोस्तों, यहाँ पर ये पूछ रहा दोस्तों, पहले आपका नाम ये था, अब आपने अपना नेम चेंज करवा लिया तो आपको येस करना है, अन्यथा नो करना है। जैसे कि मेरा नाम पहले विक्रम था, अब मैंने चेंज करवा के और रख लिया है तो येस करना पड़ेगा। यहाँ पर मैं नो कर देता हूँ, मैंने कोई भी नेम चेंज नहीं करवाया है। येस करोगे तो दोस्तों वो नेम आपको यहाँ पर लिखना पड़ेगा। अगले ऑप्शन की बात करते हैं दोस्तों, यहाँ पर आपको अपना फादर नेम, दोबारा से अपना फादर नेम, और अगले ऑप्शन की बात करते हैं दोस्तों, आपको मदर नेम, दोबारा से अपना मदर नेम, फिर आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर डालनी है, दोबारा से वही डेट ऑफ बर्थ डालनी है। अगले ऑप्शन में ये पूछ रहा दोस्तों, आपने टेंथ क्वालिफिकेशन कौन से बोर्ड से की थी, यहाँ पर आपको टिक करना है और आपको अपनी कंप्लीट जानकारी फिलअप करनी है। यहाँ पर हम टिक कर लेते हैं। यहाँ पर ये ऑप्शन आ गया दोस्तों हरियाणा ओपन स्कूल, यहाँ पर हम टिक कर लेते हैं। टिक करने के बाद दोस्तों दोबारा से दोबारा से टिक करना है। अगले ऑप्शन की बात करते हैं दोस्तों, यहाँ पर आपको टेंथ मार्कशीट का रोल नंबर डालना है। रोल नंबर डालेंगे दोस्तों टेंथ का, दोबारा से वही रोल नंबर डालेंगे। और दोस्तों आपने टेंथ कौन से ईयर में पास की थी वो आपको डीएमसी के नीचे मिल जाएगी, वो यहाँ पर हम फिलअप करेंगे। फिलअप करने के बाद दोस्तों दोबारा से वही कौन से ईयर में पास की थी। अगले ऑप्शन की बात करते हैं दोस्तों, आप मेल हो या फीमेल, यहाँ पर हम फीमेल पर टिक कर लेते हैं। अगले ऑप्शन की बात करते हैं दोस्तों, यहाँ पर पूछ रहा है लेवल ऑफ एजुकेशन, आप कितने, आपने कितनी पढ़ाई की हुई है, तो आपको यहाँ पर टिक करना है। आपने दसवीं की हुई है, ट्वेल्थ की हुई है, डिप्लोमा या ग्रेजुएशन। यहाँ पर मैं ट्वेल्थ पर टिक कर देता हूँ। टिक करने के बाद दोस्तों आपको अपना मोबाइल नंबर, दोबारा से वही मोबाइल नंबर, फिर ईमेल आईडी, दोबारा से वही ईमेल आईडी, यहाँ पर आपको अपनी कंप्लीट जानकारी फिलअप करनी है। फिर अगले ऑप्शन की बात करते हैं दोस्तों, आपको अपनी स्टेट के बारे में फिलअप करना है। यहाँ पर मैं फिलअप कर लेता हूँ। काफ़ी लोग दोस्तों सेव करते हैं तो उनको मैसेज आता है ऑलरेडी रजिस्टर, तो इसका मतलब है कि दोस्तों आप पहले से लॉगिन हैं तो आपको अपना फॉरगेट पासवर्ड करना पड़ेगा। यहाँ पर मैं अपनी कंप्लीट जानकारी फिलअप करने के बाद सेव कर देता हूँ।
सेव करने के बाद दोस्तों आपको दोबारा से एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आपको कन्फर्म करना है। कन्फर्म करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको क्लोज करना है और आपको मैसेज भी आ जाएगा। अब मेरे को मैसेज आया था और आपको यहाँ पर अपना रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा और इसको आपको कॉपी करना है। पहले कॉपी कर लेते हैं और आपको इसका स्क्रीनशॉट लेना है। ओके कर लेते हैं, यहाँ पर ओके कर लेते हैं। ओके करने के बाद दोस्तों आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालना पड़ेगा, यहाँ पर डाल लेते हैं और मैसेज के ज़रिए एक पासवर्ड आया होगा वो टाइप कर लेते हैं। दोस्तों आपको मैसेज देखना है क्या पासवर्ड आया था। ये रहा मेरा तिहत्तर अठासी, डाल लेते हैं। डालने के बाद दोस्तों ये कैप्चर कोड आपको यहाँ पर डालना है, डाल लेते हैं। डालने के बाद दोस्तों यहाँ पर हम लॉगिन कर लेते हैं। डालने के बाद दोस्तों आपको एक नया ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ पर दोस्तों आपको सबसे पहले अपना ओल्ड पासवर्ड, फिर आपको एक नया पासवर्ड बनाना है। नया पासवर्ड आपको किस तरीके का बनाना है वो आपको मैं बता देता हूँ। आपको किस तरीके का पासवर्ड बनाना है बात करते हैं दोस्तों। जैसे कि मेरा नाम विक्रम हो गया, जैसे कि मैं अपना नाम लिखूंगा। नाम लिखने के बाद दोस्तों आपको एट the rate एक दो तीन, अपना नाम एट the rate एक दो तीन, ये पासवर्ड आपको बनाना है। यहाँ पर मैं बना लेता हूँ। बनाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सबमिट पर टिक करना है। सबमिट पर टिक करने के बाद दोस्तों आपको ये ऑप्शन दिखाई देगा, यहाँ पर आपको क्लोज करना है। आपका सक्सेसफुली सेव हो चुका है। दोबारा से आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालना पड़ेगा, फिर आपको जो आपने न्यू पासवर्ड बनाया था वो डालना पड़ेगा, फिर आपको ये कैप्चर कोड। मैं अपनी कंप्लीट जानकारी फिलअप कर लेते हैं। डालने के बाद दोस्तों यहाँ पर हम लॉगिन कर लेते हैं। लॉगिन करने के बाद दोस्तों अगला पेज आपका यहाँ पर आ जाएगा कैटेगरी का। आप कौन सी कैटेगरी से हो, SC, ST, OBC या जनरल, दोनों में आपको फिलअप करनी है। फिलअप करने के बाद दोस्तों अगला ऑप्शन आ गया आपका नेशनलिटी का, आप इंडिया हो या अदर हो। तो दोस्तों इंडिया के निवासी है तो इंडिया पर टिक करना है, अदर नेपाल भूटान के है तो अदर पर आपको टिक करना है। अगले ऑप्शन की बात करते हैं दोस्तों, आपके शरीर पर कोई मारक है तो यहाँ पर आपको फिलअप करना है, नहीं मारक है तो यहाँ पर आपको नो मारक की एंट्री करनी है। अगले ऑप्शन की बात करते हैं दोस्तों, यहाँ पर डिसेबिलिटी के बारे में पूछ रहा है, आप डिसेबिलिटी हो या नहीं, यस या नो पर आप कर सकते हैं। यस करोगे तो दोस्तों अगला ऑप्शन आपका खुल जाएगा, वहाँ पर आपको अपनी कंप्लीट जानकारी फिलअप करनी पड़ेगी। अगले ऑप्शन की बात करते हैं दोस्तों, यहाँ पर आपको अपना कंप्लीट एड्रेस फिलअप करना है। जैसे कि दोस्तों मेरा हाउस नंबर ये हो गया छः, पनिहारी गांव हो गया। गांव का नाम लिखने के बाद तहसील भी डाल सकते हैं। गांव तहसील डालने के बाद दोस्तों आपके पास हाउस नंबर नहीं है तो आपको अपने गांव का नाम डालना है। अगले ऑप्शन में आपको अपनी स्टेट का, डिस्ट्रिक्ट का, फिर आपको पिन कोड डालना है। यहाँ पर अपनी कंप्लीट जानकारी फिलअप कर लेता हूँ।
फिलअप करने के बाद दोस्तों अगला ऑप्शन आता है आपका कि आप यही सेम एड्रेस नीचे फिलअप करना चाहते हैं तो येस कर सकते हैं। आपका कोई अलग एड्रेस है तो आपको येस नहीं करना, नो रहने देना है। येस करोगे तो दोस्तों ये अपने आप उठा लेगा, नो करोगे तो आपको अपने हिसाब से यहाँ पर फिलअप करना पड़ेगा। फिलअप करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सेव करना है। सेव करने के बाद नेक्स्ट पर टिक कर देते हैं। नेक्स्ट पर टिक करने के बाद दोस्तों अगला ऑप्शन आता है आपका फ़ोटो का और सिग्नेचर का, किस तरीके से आपको अपलोड करना है वो और आपको मैं बता देता हूँ। एक बेस्ट ऐप के बारे में भी आपको मैं बताऊँगा। यहाँ पर देख सकते हैं बीस के बी से लेकर पचास के बी के बीच में होना अनिवार्य है। सिग्नेचर आपका दस के बी से बीस के बी के बीच में। दोस्तों आपको अपने किसी भी ब्राउज़र पर आना है। यहाँ पर आने के बाद दोस्तों सर्च करना है ऑनलाइन फ़ोटो एडिटर। सर्च कर लेते हैं ऑनलाइन फ़ोटो एडिटर। यहाँ पर आपको टिक करना है। टिक करने के बाद दोस्तों फर्स्ट वाला पेज दिखाई देगा, इस पर आपको टिक करना है। लिंक पर टिक करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर आ जाओगे। यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको अपने फ़ोन के कैमरे से आपके पास कोई भी पुरानी पिक है उसकी पिक लेनी है। लेने के बाद दोस्तों आपको फाइल्स में जाना है। फाइल्स में जाने के बाद ओपन पर टिक करना है। अब आपको अपनी फ़ोटो देखनी है। देखनी है दोस्तों कहाँ पर आपने उसको सेव किया था। फ़ोटो लेने के बाद दोस्तों आपकी फ़ोटो ऐसी दिखाई देगी, उस पर आपको टिक करना है। मैं ऐसे ही आपको मैं दिखा देता हूँ, यहाँ पर मैं टिक कर लेता हूँ। टिक करने के बाद दोस्तों आपकी फ़ोटो में यहाँ पर काफ़ी साइज़ बचा होगा, तो आपको क्या करना है, आपको करना है दोस्तों बेसिक में जाना है। यहाँ पर क्रॉप पर आपको टिक करना है। रोटेट करना चाहो तो दोस्तों टेढ़ी है तो यहाँ से आप रोटेट भी कर सकते हैं। यहाँ से मैं क्रॉप कर लेता हूँ। क्रॉप करने के बाद दोस्तों इस तरीके से आपको यहाँ से क्रॉप करना है। फ़ोटो फ़ोटो को क्रॉप करना है, जो बारी लाइन है दोस्तों उनको छोड़ देना। इस तरीके से आपको क्रॉप करना है। क्रॉप करने के बाद दोस्तों यहाँ से आप अप्लाई करना न भूलिए। अप्लाई कर देते हैं। अप्लाई करने के बाद दोस्तों इसका साइज़ थोड़ा काफ़ी बड़ा होगा, इसका साइज़ भी कम कर लेते हैं। बेसिक में जाना है, यहाँ से आपको रीसाइज करना है। रीसाइज पर आपको टिक करना है। रीसाइज आपको बता देता हूँ कितना होना चाहिए। आपका साइज होना चाहिए दोस्तों, आपको करना है पाँच सौ तीन छः सौ पचास, पाँच सौ तीन छः सौ पचास, दोनों में आपको पाँच सौ तीन और छः सौ पचास करना है और यहाँ से आपको अप्लाई करना है। अप्लाई करने के बाद दोस्तों यहाँ से हम डाउनलोड करेंगे। वहाँ पर जेपीजी में मांगी गई है, फाइल्स पर जाना है, सेव इमेज जेपीजी में आपको डाउनलोड करनी है। ये हमारी डाउनलोड हो जाएगी। उसी तरीके से दोस्तों सिग्नेचर को क्रॉप करेंगे। आपको फाइल्स में जाना है, ये रही फाइल्स, फिर ओपन पर टिक करना है और आपका सिग्नेचर की भी पिक लेनी है। ये रहा दोस्तों सिग्नेचर, इस पर हम टिक कर देते हैं, डन। ये आ चुका है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसको भी क्रॉप करेंगे, बेसिक में जाना है, इसको भी इस तरीके से आपको क्रॉप करना है। क्रॉप करने के बाद दोस्तों यहाँ से आपको डन करना है। डन पर टिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको साइज़ कम करेंगे, इसका बेसिक में जाना है, रिसाइज पर आपको टिक करना है। इसका साइज़ करेंगे करेंगे दोस्तों यहाँ से आप 750 और यहाँ पर 375 हो गया। ये साइज़ आपको रखना है। रखने के बाद अप्लाई पर हम टिक कर देते हैं। टिक करने के बाद दोस्तों डाउनलोड करेंगे, फाइल्स में जाना है, सेव इमेज जेपीजी में डाउनलोड करेंगे। यहाँ पर हम टिक कर लेते हैं और ये हमारी डाउनलोड हो चुकी है। अब हम अपलोड करके देखते हैं। यहाँ पर आने के बाद दोस्तों हम अपना फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करेंगे। यहाँ पर दोस्तों आपको ब्राउज पर टिक करना है और ब्राउज पर टिक करने के बाद फाइल्स का ऑप्शन मिलेगा। वहाँ पर जाने के बाद दोस्तों आपको अपनी फाइल्स में फ़ोटो मिल जाएगी, उसी फ़ोटो को यहाँ पर आपको टिक करना है। उसी तरीके से सिग्नेचर को अपलोड करना है। अपलोड करने के बाद दोस्तों यहाँ से हम सेव कर लेते हैं, सेव ड्राफ्ट पर टिक करने के बाद दोस्तों अगला ऑप्शन आएगा सबमिट का। सबमिट पर आपको टिक करना है। अगला ऑप्शन आ गया दोस्तों मोबाइल ओटीपी और ईमेल ओटीपी। यहाँ पर आपके मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पर दोनों पर ओटीपी आ चुका होगा। यहाँ पर आप मोबाइल नंबर ओटीपी भी लिख सकते हैं या ईमेल ओटीपी भी लिख सकते हैं। लिखने के बाद दोस्तों यहाँ से हम सबमिट कर लेते हैं। सबमिट करने के बाद दोस्तों अगला ऑप्शन आ गया ओके। यहाँ पर ओके करना है। ओके करने के बाद लेटेस्ट नोटिफिकेशन पर आपको टिक करना है। टिक करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर आ जाओगे। यहाँ पर आने के बाद दोस्तों आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो आपको यहाँ पर अप्लाई पर टिक करना है। यहाँ पर आने के बाद दोस्तों आपको अपनी कंप्लीट जानकारी देखनी है। नाम, फादर नेम, मदर नेम आपको मैं दिखा देता हूँ। इस तरीके से आपको अपनी कंप्लीट जानकारी देखनी है। अगले ऑप्शन की बात करते हैं दोस्तों, यहाँ पर आपको टिक करना है किस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हो, आपको मैं दिखा देता हूँ। ये ऑफिशियल पीडीएफ है दोस्तों, आपको यहाँ पर देखना है। इसका लिंक भी आपको वीडियो के नीचे मिल जाएगा और आपको लास्ट में आना है, लास्ट में आपको मिलेगा। आपको पोस्ट नेम देखना है, आपको मैं दिखा देता हूँ पोस्ट नेम, और ये पोस्ट नेम याद रखना है और वहाँ पर लिखना है। फिर आपको डिपार्टमेंट नंबर और आप एज भी देख सकते हैं, पे स्केल भी, और यहाँ पर आपकी क्वालिफिकेशन के बारे में बता रहा है दोस्तों। इसमें आपकी टेन प्लस टू पास होना अनिवार्य है और पोस्ट भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। अगली पोस्ट में भी ten plus two, ten plus two, दसवीं ग्रेजुएशन। आप केवल दसवीं पास है तो दोस्तों इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों अगले में ग्रेजुएशन, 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 यहाँ पर आप कंप्लीट जानकारी ले सकते हैं। आप केवल टेंथ पास है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। अगले में ग्रेजुएशन, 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 यहाँ पर आपको कंप्लीट जानकारी लेनी है। सभी में ग्रेजुएशन, टेन प्लस टू और टोटल पोस्ट देखनी है दोस्तों। आप जिसमें भी इंटरेस्ट हो उसको आपको अप्लाई करना है। अगले में दोस्तों ये रही, इसमें क्लर्क की है और एज आप यहाँ पर देख सकते हैं, अच्छी पोस्ट है, 25 है। ये केवल टेंथ पास के लिए है। इसको एक अप्लाई कर देते हैं। सबसे पहले यहाँ पर आपको टिक करना है जिसमें भी आप एलिजिबल हो। यहाँ पर मैं टिक कर लेता हूँ, ये रहा, इस पर आपको टिक करना है और नीचे नीचे आपको फिर से टिक करना है और देख लेते हैं उसका इसका पोस्ट कोड ये है दोस्तों, इसको देख लेते हैं। ये मिल गया दोस्तों मेरे को दस बत्तीस जीरो। यहाँ पर मैं टिक कर देता हूँ। टिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर नाम भी आ गया, किसके लिए अप्लाई कर रहे हो, क्लर्क, इसमें आपकी टेंथ पास। यहाँ से आपको कंप्लीट देखनी है दोस्तों। इसी तरीके से और के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो और औरों के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। उसकी क्वालिफिकेशन भी देखनी है, क्वालिफिकेशन के अनुसार आप यहाँ पर फिलअप कर पाओगे। फिर दोस्तों अगली बात करते हैं, यहाँ पर आपको अपना एग्ज़ाम सेंटर चॉइस करना है। तीन आपको एग्ज़ाम सेंटर मिलेंगे, कहीं पर भी आप करना चाहो तो यहाँ से कर सकते हैं। यहाँ पर मैं दिल्ली पर टिक कर लेता हूँ। दिल्ली पर टिक करने के बाद दोस्तों सेकंड आपको एग्ज़ाम सेंटर चॉइस करना है, यहाँ पर आपको टिक करना है। यहाँ पर ऑप्शन आ गए देहरादून, अजमेर, अलवर, जो भी आप चॉइस करना चाहते हो तो यहाँ से आप कर सकते हैं। यहाँ पर मैं देहरादून पर टिक कर देता हूँ। तीसरा आपको चॉइस करना है हरिद्वार पर, यहाँ पर हम टिक कर लेते हैं। टिक करने के बाद दोस्तों अगले ऑप्शन की बात करते हैं। आप एक्स सर्विस मैन है तो येस करना है, नहीं तो नो करना है। येस करोगे तो ये ऑप्शन भी आपका खुल जाएगा दोस्तों। यहाँ पर आपको अपनी कंप्लीट जानकारी फिलअप करनी है, आपको मैं दिखा देता हूँ। इस तरीके से आपको डेट लिखनी है। अगले ऑप्शन की बात करते हैं दोस्तों, यहाँ पर मैं नो रहने देता हूँ। नो करने के बाद दोस्तों ये सभी ऑप्शन आपके बंद हो चुके हैं, आपको नीचे आना है। यहाँ पर आपको एज में छूट चाहिए, येस या नो कर सकते हैं इसके हिसाब से। और यहाँ पर मैं नो कर देता हूँ। येस करोगे तो दोस्तों ये भी आपका ऑप्शन खुल जाएगा, यहाँ से आपको देखना है। देखने के बाद दोस्तों यहाँ पर हम नो कर देते हैं। नो करने के बाद दोस्तों अगले ऑप्शन की बात करते हैं। आपको अपनी दसवीं की डिटेल फिलअप करनी पड़ेगी। वहाँ पर मैंने दसवीं के लिए अप्लाई किया हुआ था, आप ट्वेल्थ के लिए अप्लाई किए होते तो दोस्तों ट्वेल्थ की डिटेल फिलअप करनी पड़ेगी। यहाँ पर दसवीं की डिटेल फिलअप कर लेते हैं। यहाँ पर आपको टिक करना है। यहाँ पर हम सब्जेक्ट के बारे में फिलअप करेंगे। यहाँ पर आपको टिक करना है और अपने सब्जेक्ट के बारे में फिलअप करना है। यहाँ पर हम टिक कर लेते हैं साइंस।
और कुछ और फार्म के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो दोस्तों वहाँ से आप कर सकते हैं। और यहाँ पर आप टिक करने के बाद यहाँ पर ये बता देगा कि दसवीं में आपके पास साइंस भी होना अनिवार्य है। अपने हिसाब से आपको देखना है। और के लिए अप्लाई करोगे तो और यहाँ पर आपको दिखा देगा।
अगले ऑप्शन की बात करते हैं दोस्तों, यहाँ पर आपको अपना एक्सपीरियंस फिलअप करना है, नहीं है तो नो की एंट्री कर सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको अपने डिपार्टमेंट का नाम लिखना है, कौन सी जॉब की थी वो लिखनी है और आपका नेचर क्या था उसके बारे में फिलअप करना है। और दोस्तों यहाँ पर आपको अपनी डेट फिलअप करनी है। फिलअप करने के बाद यहाँ पर आपको टिक करना है, नहीं है तो यहाँ से आप नो की एंट्री कर सकते हैं। नो की एंट्री करने के बाद अपने आप यहाँ से उठा लेगा।
और फिलअप करना चाहते हैं तो यहाँ से आप फिलअप कर सकते हैं। अगले ऑप्शन की बात करते हैं दोस्तों, आपके पास ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट है तो येस या नो कर सकते हैं। यहाँ पर मैं नो कर देता हूँ। अगले ऑप्शन की बात करते हैं दोस्तों, यहाँ यहाँ पर आप येस या नो कर सकते हैं। यहाँ पर आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। यहाँ पर येस कर देते हैं, नो करना चाहो तो नो कर सकते हैं। अगले ऑप्शन की बात करते हैं दोस्तों, यहाँ पर आपको अपना कंप्लीट एड्रेस दिखाई देगा। दिखाई देने के बाद दोस्तों आपको अपना फ़ोटो और सिग्नेचर भी दिखाई देगा। नीचे आना है और एग्री करना है और ये कैप्चर कोड यहाँ पर फिलअप करना है। फिलअप कर लेते हैं। फिलअप करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको टिक करना है। आपकी कोई भी कमी हो चुकी है तो कुछ भी गलत हो चुका है तो रीसेट पर आप टिक कर सकते हैं। यहाँ पर टिक कर देते हैं। टिक करने के बाद दोस्तों इसने मेरे को बता दिया कि ये जिस भी जॉब के लिए आप अप्लाई करना चाहते हो ये ई डब्ल्यू एस के लिए है केवल। यहाँ पर हम क्लोज कर देते हैं। अगली वैकेंसी के बारे में यहाँ पर फिलअप कर लेते हैं। ये केवल ई डब्ल्यू एस के लिए है। यहाँ पर मैंने नो कर दिया था दोस्तों ई डब्ल्यू एस का। यहाँ पर आपको दोबारा से देखना दोस्तों आप किसमें एलिजिबल हो, फिर वहाँ पर आपको फिलअप। मैंने यहाँ पर अगले पोस्ट के लिए अप्लाई कर लिया दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और दोस्तों आप इसमें भी एलिजिबल नहीं है तो अगला अलग आप यहाँ पर चॉइस कर सकते हैं अपने हिसाब से। और दोस्तों इसमें आपको मैं दिखा देता हूँ, यहाँ पर एक्सप्रेस में नो, यहाँ पर नो, आपको यहाँ पर O B C S C S T को छूट मिलती है, जनरल को छूट नहीं मिलती। एज में यहाँ पर मैंने नो कर दिया। और तो यहाँ पर आपकी क्वालिफिकेशन के बारे में बता रहा है दोस्तों, आपके पास दसवीं के साथ आईटीआई भी होना अनिवार्य है। यहाँ पर मैं टिक कर देता हूँ, मेरे पास आईटीआई है। यहाँ पर मैं दसवीं पर टिक कर देता हूँ। टिक करने के बाद दोस्तों एक्सपीरियंस पर मैंने नो नो कर दिया, नहीं है मेरे पास एक्सपीरियंस। ई डब्ल्यू एस पर भी नो। देखने के बाद दोस्तों कैप्चर कोड डाल लेते हैं। डालने के बाद यहाँ पर टिक कर देते हैं। टिक करने के बाद दोस्तों आपको नीचे आना है, एडिट करना चाहो तो एडिट कर सकते हैं, नहीं तो सबमिट कर देते हैं। ओके। और दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन आ गया, आपने सक्सेसफुली अपना फॉर्म अप्लाई कर लिया। यहाँ से आप प्रिंट डाउनलोड करना चाहो तो प्रिंट डाउनलोड कर सकते हैं। मैं यहाँ पर फीमेल का फॉर्म फिलअप कर रहा था दोस्तों, इसलिए मेरी फ़ीस नहीं लगी। आप फीस देना चाहो तो दोस्तों यहाँ पर अगला ऑप्शन आता है फ़ीस पेमेंट का। आप किसके साथ फ़ीस पेमेंट देना चाहोगे, नेट बैंकिंग, क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड के साथ। आप किसी भी सर्विस के साथ यहाँ पर अपनी फ़ीस अदा कर सकते हैं, जितनी भी आपकी फ़ीस लगती है। फ़ीस अदा करने के बाद यहाँ से आप अपना प्रिंट डाउनलोड कर पाओगे। यहाँ पर मैं प्रिंट पर टिक कर देता हूँ। यहाँ से आप अब पीडीएफ डाउनलोड कर पाओगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने अपना पीडीएफ डाउनलोड कर लिया है। इसको सेव करना चाहो तो सेव कर सकते हैं। और दोस्तों आप आपको बैक आना है, देखना कि आपकी फ़ीस पेमेंट हुई है या नहीं। आप अपनी फ़ीस के बारे में देखना चाहो तो दोस्तों आपको दोबारा से लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद यहाँ से प्रिंट भी डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर पेमेंट स्टेटस भी देख सकते हैं, फ़ीस पेमेंट हुई है या नहीं। यहाँ पर आपको बता दिए देगा दोस्तों फ़ीस पेमेंट हो चुकी है आपकी, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और इसका प्रिंट डाउनलोड करना चाहो तो यहाँ से प्रिंट डाउनलोड कर सकते हैं।
और दोस्तों आपकी पेमेंट नहीं हुई है तो यहाँ से भी आप पेमेंट कर सकते हैं, यहाँ से भी आप पेमेंट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको टिक करना है पेमेंट पर और इसके ज़रिए आप यहाँ से पेमेंट कर पाओगे। यहाँ पर इसने बता दिया आपकी कोई भी फीस नहीं लगेगी। इसी वीडियो में यही बताना था दोस्तों किस तरीके से आपको फार्म अप्लाई करना है। आज आपके सभी डाउट क्लियर हो चुके होंगे। इस वीडियो में मैंने फ़ोटो को बी के बी में बनाकर बताया है। इसी बात पर एक लाइक बनता है दोस्तों, और आपका कोई भी डाउट हो आप कमेंट करना ना भूलें। आज का आपका दिन शुभ रहे। और दोस्तों आप लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब के बारे में जानकारी लेना चाहते हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर टिक करना ना भूलें। और आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करना ना भूलें। आज का आपका दिन शुभ रहे। धन्यवाद दोस्तों देखने के लिए।